राणावर्ट डाइट में आपका स्वागत है जैस्री रामाक्रश्न आज आपको मैं एक विशेश वीडियो बता रहा हूं जिसके अंदर मुझे बड़ा दुख हो रहा है कि एक गाली सब्द का अस्तिमाल लेना पड़ेगा वो गाली हमारे परिवार में हमारी समयाज में अम पिता के परिवार और मेरा परिवार और आनी वाले पीडि और मेरे समाज से समाच आता हूं कि मैं इस अशोबनीय अमर्यादित और सहवाधदानिक सब्द का अस्तिमाल ले रहा हूं जिस सब्द को दुनिया में गाली के रूप में जाना जाता है उसको इस परकार कहते हैं गंड मरा गंड मरा सब्द कुछ लोग अपनी सोबा समझते हैं मोलने में पर जिस गंड मरे की हालत क्या है वो गंड मरा क्यों बना है और वो गंड मरा बनने की वज़े और उसके कारणों को जाने भी ना उन्हें ये सब्दों से सुषोबित करते हैं वो गलत है ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें और अधिक शेयर करें मैं डॉक्टर अगना सिंग रानावत साइकोलोजिस्ट और डाइटिशन आज आपको बता रहा हूं कि गंड मरा किसको कहते हैं और उसके क्या-क कोई परिवार का सदे से लाचार हो जाए तो उसे छोड़ना नहीं चाहिए उससे संभालना चाहिए संभालने वाले बहुत काम है इसलिए मैं उनके लिए आज ये सारा मर्णन बता रहा हूं कि जो गे वो बनते क्यों हैं कैसे बनते हैं और उनके कारण क्या है और आने वाल कुछ जो बच्छे होते हैं उनके साथ एक सक्स ओवर सेक्स डिजीज के जो लोग विक्ती होते हैं वो बलातकार कर देते हैं उन बच्छों के साथ में बलातकार होता है वो बच्छे किसी को बता नहीं पाते हैं और फिर डरा धमगा के उनको रख लिया जाता है फिर एक दो ब व्यक्ति पाए गए हैं, उनमें कुछ जो युवा अवस्ता के 13-14 साल के बच्चे जो होस्टल लाइप में रहते हैं, वहाँ पे भी कुछ सरार्थी तर्थ्व के लड़के जो ओवर और एक सेक्स डिजीज से पिलित होते हैं, वो उन बच्चों को बेला फुसला कर, जब 13-14 साल हो सकता है, वो 15-16 साल के भी हों, वो लड़के उनके साथ में भी इस परकार से गुदा मैथुन कर लेते हैं, उन्हें फिर एक लट हो जाती है, और समाज में जब किसी दूसरे को अग सब्दों वालों में, इन लोगों के साथ में तनाव बरी एक जिंदगी हो जाती है, और उन में क्या-क्या दिक्कत आती है, वो दिक्कत आज मैं आपको बता रहा हूं, जैसे मेरी लाइप होती है, उसके अंदर वो अयोग्य पाए गए हैं, उनके अंदर शादी करने से पह से खो चुके होते हैं, तो वैवाईक जीवन में अयोगीता पाई गई है, इस्तरी में उन्हें अरूची रहती है, इस्तरी से उन्हें कोई लगाव नहीं रहता है, इस्तरी से हमेशा अलगाव होता है, पलायन की इच्छा होती है घर से, इस्तरी में कोई रूची नहीं होन अपना दाइत्व भूल जाता है उन्हें लड़कों के प्रतियाकर्शन जादा रहता है पुरुसों के प्रतियाकर्शन रहता है और हमेशा इसी विचारों में उलजा रहता है कि सुन्दर स्मार्ट अच्छा हैंडसम बॉय कहां मिले और मैं उससे गुदा मैतुन करवाऊं इ इसे लोगों में जो गंडमरे फुकारे जाते हैं उनके अंदर मांसिक रूप से दुर्बलता आ जाती है यान अपराद करवाने में अज्ञान के कारण साहिक हो जाते हैं वो लोग और आत्मशेयम का अभाव पाया जाता है जिसमें सेल्प रेस्टेन कम होता है और एकी दि कमजोर पाई जाती है सामाजी चरित्र किसे कैसे रक्षा करें इस परकार करें गाली गोलोज सुनने को मिलती है पर उस समय उन्हें गुटन के अलावा कुछ भी नहीं दिखता है फिर इनकी आत्म निर्वरता है वह बड़ी कमजोर हो जाती है कहीं भी परतिसपर्दा कमाई में पिछड जाते हैं और हमेशा सेल्फ डिपेंडेंसी में कमजोर ही रहते हैं और पीछे भी देखे गए हैं दूसरे आत्म सम्मान इनमें फिर आत्म सम्मान कमजोर हो जाता है सेल्फ इस्टिम बहुत ही कमजोर हो जाती है और हमेशा तनाव बड़ा रहता है फिर किसी को क प्रक्षिक्षान में और प्राप्ता कुछ लड़के पढ़ते हैं उनमें प्रक्षिक्षान की अवस्ता में या पड़ाई के अवस्था में या शिक्षा जो ग्रण करते हैं उस समय मन नहीं लगता है उन्हें दिमाग में एक ही लगता है कि सुन्दर अच्छा बलिष्ट साती कौन है उस लड़के के प्रती या पुरुष के प्रती देदर्सन दिमाग में गुमते रहते हैं शिक्षा वा प्रक्षिक्षण में बाधा आती है जिसमें तनाव उत्पन होता है इस परकार जो व्यक्ति होते हैं उनमें सिमित प्रेणना और समवेगों में भी कमी पाई जैती है सामाजीक प्रेणना कम देखी गई है वो कभी हमारे समाज के अच्छे रोल मॉडल के प्रती धान नहीं जिसमें प्रस्तिती के अनुकुल कोई भी समवेग आता है तो वहाँ पे अभाव पाया जाता है जैसे साधिशुदा होकर भी अपनी जीवन साती से मैथन करने में असमर्थ होते हैं और जब नामर्थ साबित होते हैं तब तनाव उत्पन करता है कुछ लोगों में फिर ज्यात्मक्द दुरबलता आई जाती है इस्मर्ति मेमोरी जिसमें अवरूद हो जाती है कुछ याद नहीं रहता है भूल जाता है ध्यान होता है वह एक स्थान पर नहीं रह सकता है अटेंशन की पोजिशन में आदमी नहीं रहता है पर मन नहीं लगता है चिंता होते होते चिंदन खराब हो जाता है जिसमें थिंकिंग अच्छे बूरे का फैसला नहीं कर पाता है और पर्टेक्षन परसेप्शन अविक्षित हो जाता है कि मुझे अब वर्तमान में क्या करना है नहीं करता है फिर मांसिक गुटन और आत्मत्या की विचार आ जाते हैं तनाव हो जा लोग और समद्धा उसे बचता हैं कहें भी रिष्तेदारी में आना जाना वहां पे वो हिमत नहीं कर पाते हैं और इस अवस्ता में आदमी किसी सैकेर्टिक के पास पहुंचता है कि मुझे गैस हो रही है, सरदर्द हो रहा है कि उसके कारण तो वो बताता नहीं है कभी भी बीमार डॉक्टरों के पास में जाके डॉक्टर क्या करते हैं? उसमें उनकी नजर से जो चिंता रोधी दवाया हैं वो दवायां शुरू कर देते हैं और 2-3 साल दवा खाते हैं, पर जो बीमारी क्यों हुई उसके लिए न तो साइको टेस्ट को लेता है, न साइको टेस्ट करवाते हैं इन्हें पता नहीं कि इसके psycho test भी होता है मनवग्यानिक perfection होता है आपके अंदर क्याप समझा है वो एक मनवग्यानिक बढ़ा सकता है इसलिए आप अपने निकट चिंता ना करें चिंता जैसी कोई बात नहीं है आप अगर अपने किसी अपने साती या आपका परिवार में कुछ सदिश्य या आप स्वेंपीडित है तो आप मनवग्यानी को दिखाएं निकट वो आपको अच्छा जरूर करेगा अच्छा सुजाव देगा अगर किसी परकार की कोई कटिनाई हो कोई परिशानी हो आप हमसे संपर कर सकते हैं ये जो पूरुसों के प्रती है वो इस्तरी के प्रती फिलिंग आ सकती है ये लोगों में एक ब्रह्म है लोगों ने ब्रह्म पहला रखे है उन लोगों ने ब्रह्म पहला है जो सेक्शुल टॉय बेचते है वो हमेशा यही कहते है क्यूंकि उनकी आमंदनी कैसे बढ़े वो आम आ मेशारेगी वह मेशां फिलिंग नेचुरल है जो बिल्कुलिगल गलत है उन लोगोंico HASकंडे अपना कर अपने प्रायूजित जो सामान है वो बेचने होते हैं और कुछ लोग फिर सारे इसको हवा हवा कर देते हैं कि ये एक natural feeling है बिलकुल गलत है इस तत्यकों में हम नहीं मानते हैं और इसका आप उप्चार कराएं निश्यत है आपका इलाज होगा आप स्वस्त होंगे आप मस्त होंगे और करते हैं हम फौन पर लंबी वारता नहीं कर सकते हैं कुछ लोग वीडियो कॉल करते हैं उन्हें सक्त मना करते हैं हम वीडियो कॉल ब्लॉक करते हैं क्योंकि हम डिश्टप होते हैं हम उस वक्त इसी फौन से किसी को जवाब देते होते हैं और वह जबाब हमारा कर जाता है इसलिए वीडियो को हम आन्या है, वाटसप के उपर एक सवाल का जबाब दिया जा सकता है, न की लंबी वारता की जा सकती है, दिखते रहिए, मेरे नए अपडेट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए, जै हिंद!